नमस्कार। 17 दिसंबर 2023 दिन रविवार। आज जानेंगे मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक का आज का सभी का हाल। मेष राशि, सूर्य मंगल को छोड़ करके आगे बढ़ चुका है, यानी कि धनु राशि में। जो मंगल की उपस्थिति थी वो स्थिति जो है कि थोड़ी सी चेंज हुई है। तो ये जो आज का जो टाइम मंगल की अगर हम बात करें कि मेष राशि वालों के, के लिए, तो मेष राशि के, के लिए आज का दिन थोड़ा सा अच्छा रहे। अब अकेले हो गए हैं तो अंत, अंततः आपको जिदपन बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ भी नहीं चलेगा। मान सम्मान की हानि होने वाली है आपको। भाग्य आपका बहुत कम देगा साथ, थोड़ा सा आपको महीना भर आपको विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। परिवर्तन कोई करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, थोड़ी सी रुकावटें होंगी लेकिन परिवर्तन आपका होगा। ये परिवर्तन से आपके लाभ होगा। उपाय क्या करेंगे? भगवान भुवन भास्कर को गुड़, लाल कलर का फूल और चावल के कुछ दाने, साबुत दाने हो, भुवन भास्कर को अर्घ देंगे। अगर आप उगते हुए सूर्य को जल देते हैं तो आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है। आज आपके लिए प्रतिशत अंक प्राप्त होता है आपको 24% और लकी कलर जो आपके लिए रहेगा वो रहेगा नारंगी। वृषभ राशि की बात करें तो वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन जो है काफी अच्छा रहने वाला है और जो कि पिता के स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी सी चिंताजनक वाली बात है और साथ में बच्चों की एजुकेशन पढ़ाई को लेकर के सबसे ज्यादा मानसिक तनाव में आप रहते हैं, जो कि आज जीवन साथी के साथ में तालमेल काफी अच्छा रहेगा। काफी पति पत्नी आपस में काफी अच्छा फील करेंगे, एक दूसरे का सहयोग, एक दूसरे की, की आवश्यकताओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे। तो दिन काफी अच्छा है। अपने जीवन साथी के साथ में कहीं भी यात्राएं भी आपकी हो सकती हैं, लेकिन परिवार की तरफ से थोड़ा सा नाराजगी आपको देखने को प्राप्त होगा। वो छोड़िए, आप दोनों अगर खुश हैं तो बहुत अच्छी बात है। आज आपको उपाय करना चाहिए, भगवान शिव की पूजा अगर आप करती हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज आपके लिए प्रतिशत अंक मिलता है 28 और आपके लिए लकी कलर जो आपके लिए रहेगा वो रहेगा सफेद। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा सा सुस्त रहने वाला है। दैनिक रोजगार को लेकर के तो काफी अच्छी स्थिति आज आप बनी रहे, कुछ नया चीज करने का योग बनेगा।
जो काफी लंबे समय से कार्य रुका हुआ था वो कार्य आपका सिद्ध होगा। लाभ अचानक होगा। पराक्रम भाव आपका काफी हद तक करके मजबूत रहेगा। उपाय क्या करेंगे? भुवन भास्कर को जल अर्पित अवश्य कीजिएगा। निश्चित रूप से बहुत अच्छा लाभ आपको देखने को प्राप्त होगा। भगवान शिव की अगर पूजा अर्चना कर आप कंटिन्यू अगर आप करेंगे तो आपके लिए उत्तम रहेगा। लकी कलर आज आपके लिए रहेगा नीला। प्रतिशत अंक आपको प्राप्त होता है अट्ठाईस प्रतिशत। कर्क राशि, आज का दिन काफी खुशियों में निकलने वाला है। अचानक धन लाभ होगा। कुछ यात्राएं आपकी जो पेंडिंग थी वो हो सकती हैं, प्लानिंग बन सकता है आज। गाड़ी, प्रॉपर्टी या मकान का कहीं पर डील हो सकता है या बनाने का योजना बन सकती है। लकी कलर रहेगा आप के लिए सफेद और प्रतिशत अंक आपको मिलता है तेईस प्रतिशत। सिंह राशि, सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। संतान की तरफ से कुछ नई खुशखबरी मिल सकती है। कॉन्फिडेंस आपका काफी आज अच्छा रहेगा। अचानक धन लाभ होगा। व्यापार में परिवर्तन कर सकते हैं। विदेश जाने का योग प्रबल बनता है। बाहर से धन अर्जित किया जा सकता है। कुछ योजना इस प्रकार की बन सकती है, क्योंकि आप बाहर जाएंगे तो धन की प्राप्ति के लिए ही जाएंगे, कमाने के पर्पस से जाएंगे। तो ये योजना जो है जो काफी लंबे समय से रुकी हुई थी, ये योजना बन सकती है आपको। यात्राएं आपकी हो सकती हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है और यात्रा ये आपके लिए लाभप्रद रहे। आज आपके लिए लकी कलर रहेगा केसरिया और प्रतिशत अंक आपको प्राप्त होता है चौंतीस प्रतिशत। अच्छा है काफी। कन्या राशि, आदित्य राजयोग का निर्माण होता है आपके सुख समृद्धि भाव में और यहां पर जो स्थिति बनती है आपके लिए बहुत अच्छा रहा। कैरियर पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छा रहेगा। परिवर्तन आपके लिए लाभप्रद रहेगा। गाड़ी या प्रॉपर्टी का योग बना हुआ है। जीवन साथी के साथ में थोड़ा सा मनमुटाव हो सकता है। मंगल चूंकि भाई का कारक ग्रह है तो मंगल भाइयों का सहयोग मिलेगा, भाई का सहयोग आपको प्राप्त होगा। भाई के सहयोग से आप ऊंचाई पर जा सकते हैं। थोड़ा सा रुकावटें होंगी, थोड़ा धैर्य रखने की आपको आवश्यकता है। उपाय क्या करेंगे आप? भुवन भास्कर को जल अर्पित करेंगे और अपने कुल देवी देवता की पूजा आज आपको अवश्य करना चाहिए। अगर कुछ नहीं कर सकते हैं तो अपने घर के मंदिर में दीपक प्रज्वलित करके राम दरबार की तस्वीर को समक्ष रख करके श्री राम जय राम जय जय राम इस मंत्र का जाप करें। लकी कलर आज आपके लिए रहेगा फिरोजी और प्रतिशत अंक आपको प्राप्त होता है इकतीस प्रतिशत। तुला राशि, तुला राशि वालों के लिए आज का दिन काफी अच्छा नहीं रहने वाला है। थोड़ा सा निगेटिव फीलिंग आपको जो है जरूर आएगी। अपने दैनिक रोजगार को लेकर के थोड़ा सा चिंतित रहेंगे और चिंता का कारण होना भी चाहिए। कुछ लोग ऐसे हैं जिसके कारण से आपका कार्य खराब हो जाता है, जिसके कारण से काफी निगेटिविटी आने लगती है, इसके कारण से नुकसान होता है, नुकसान का योग भी बन रहा है। थोड़ा सा संभल करके आज का दिन आपको निकालने की आवश्यकता है। कर्ज आपको लेना पड़ सकता है या कर्ज लेने की प्लानिंग कर सकते हैं, बचने का प्रयास कीजिए। आज आपके लिए लकी कलर रहेगा सफेद और प्रतिशत अंक जो आपको प्राप्त होता है उनतीस प्रतिशत। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन काफी अच्छा जाएगा, काफी उमंग रहेंगे आप, कॉन्फिडेंस में पूरा, और आज आपका बहुत बड़ा काम बन सकता है। थोड़ा कैरियर की तरफ से आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। अचानक कोई डील हो सकती है और वो डील आपके जीवन की दशा दिशा को परिवर्तित कर सकता है। अचानक धन लाभ होगा, लेकिन संतान पक्ष की तरफ से आप काफी दुखी रहें। एक बार अपनी संतान की कुंडली का अवलोकन किसी विद्वान ब्राह्मण से अवश्य कराइएगा। आज आपके लिए उपाय क्या करना है आपको, या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्था नमस्तस्तै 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 नमो नमः। इस मंत्र का रुद्राक्ष की माला से एक माला जाप करके फिर आप घर से बाहर निकलिएगा। निश्चित रूप से आप देखिएगा काफी अच्छा लाभ प्राप्त होगा। प्रतिशत अंक आपको प्राप्त होता है उनतीस प्रतिशत और आज आपके लिए लकी कलर रहेगा केसरिया। धनुराशि, धनुराशि वालों के लिए आज का दिन मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। कॉन्फिडेंस आपका काफी अच्छा रहेगा। भाग्य कम साथ देगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन संतान पक्ष की तरफ से थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। उनके एजुकेशन को लेकर के, उनके कैरियर को लेकर के थोड़ा परेशानियां आप महसूस करेंगे और होनी भी चाहिए। आज आपके लिए लकी कलर रहेगा पीला और प्रतिशत अंक जो आपको प्राप्त होता है उनतीस प्रतिशत। मकर राशि, मकर राशि के स्वामी शनि, शनि की जो स्थिति है आपकी राशि के अकॉर्डिंग अपनी से द्वितीय धन लाभ होता हुआ दिखाई देता है। अचानक धन लाभ होगा, लेकिन मकान, गाड़ी या प्रॉपर्टी का कोई योजना अगर बना रहे हैं तो अभी आपको रुकना पड़ेगा या अभी ये चीजें नहीं बन सकती, आपका सबसे बड़ा नुकसान हो सकता है। भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना करें, आपके लिए अत्यधिक लाभ होगा। लकी कलर आज आपके लिए रहेगा जामुनिया। प्रतिशत अंक आपको प्राप्त होता है चौबीस प्रतिशत। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि, अचानक धन लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ पुराने क्लाइंट कह लीजिए आपके हों या आपके जानने वाले हों, वो आज आपको संपर्क करेंगे और उस संपर्क से आपको अत्यधिक लाभ होगा। विदेश जाने की योजना जो काफी लंबे समय से चल रहा था, वो योजना आज आपको रंग लाएगी, यानी कि सफलता प्राप्त होगी। उपाय क्या करेंगे आज? आपको उपाय संध्या वंदना करने के पश्चात किसी मंदिर में जाकर के, भोलेनाथ के मंदिर में, माता रानी के मंदिर में एक घी का दीपक प्रज्वलित करें और जल से आचमन करके अपनी मनोकामना की पूर्ति हेतु आग्रह करें। निश्चित रूप से आपके लिए बहुत अच्छा होगा। लकी कलर आपके लिए रहेगा जामुनिया। प्रतिशत अंक आपको प्राप्त होता है तीस प्रतिशत। मीन राशि, मीन राशि वालों के लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन वाली स्थिति आज रहेगी, भ्रमित और कंफ्यूज्ड रहेंगे। कैरियर को लेकर के थोड़ा सा चिंतित अवश्य हैं, पर ठहरना पड़ेगा। अभी निर्णय मत लीजिए परिवर्तन के लिए। आज आपके लिए परिवर्तन का सोचना भी नहीं, थोड़ा शांत रहने का प्रयास करेंगे, आपको परिवर्तन नहीं करना पड़ेगा। खर्च में वृद्धि होगी, आज आपका खर्च बहुत ज्यादा होने वाला है, पर्सनल खर्चा आज आपका बढ़ेगा। भ्रमित और कंफ्यूज्ड बिल्कुल मत होइए, आपका आने वाला समय काफी अच्छा बन सकता है, लेकिन मानसिक स्थितियां सबसे ज्यादा डिस्टर्ब करेंगे, क्योंकि चंद्रमा की स्थिति आपके चार्ट पर, आपकी राशि पर बहुत अच्छी स्थिति नहीं बनी हुई है। आज आपके लिए प्रतिशत अंक आपको मिलता है अट्ठाईस। लकी कलर आपके लिए रहेगा पीला। तो ये रहा मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक पूरा हाल। अगला एपिसोड लेकर के पुनः हाजिर होंगे, तब तक दीजिए इजाजत। नमस्कार।